इस वीडियो के अंदर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ Btth के आने वाले न्यू एपिसोड के प्रीव्यू को। तो जैसे कि आपने लास्ट एपिसोड के अंदर देखा था कि जियान ने जब थर्ड चेंज यूज कर लिया था उसके बाद जियान देखने में काफी ज्यादा भौकाली लग रहा था, मगर वो पीटने में डबल भौकाली हो गया था। इस वजह से उसने प्रोटेक्टर को मार मार के भूत बना दिया होता है। इस वजह से टियानसी होता है वो भी प्रोटेक्टर को बचाने के लिए बीच में टपक पड़ता है, मगर जियान उसको ही बजा के रख देता है। और फिर जियान उसके बाद प्रोटेक्टर को बजाने के लिए सोच रहा होता है, मगर तभी वहां पर एंट्री होती है होल ऑफ सोल के एक और बंदे की जिसका नाम होता है चिंगाई, और वो अपने साथ और भी काफी सारे वॉरियर लेकर आया था। मगर वो जियान को कुछ करता उससे पहले वहां पर एंट्री होती है जियान के एक और सपोर्टर की, और वो कोई और नहीं, वो होती है लिटिल फेई डॉक्टर। और फिर यहीं से स्टार्टिंग होती है प्रीव्यू के फर्स्ट सीन की, जहां पर हमें देखने को मिलता है काफी सारे वॉरियर होते हैं वो जियान की तरफ आगे बढ़ रहे होती हैं, क्योंकि चिंगाई ने जियान को पकड़ने के लिए उन सभी लोगों से बोला था और चिंगाई फाइट करेगा लिटिल फेई डॉक्टर से। और यहीं पे अभी के लिए जो ग्रुप है वो डाउजोंग लेवल के लोगों से भरा पड़ा है और इसमें एक डाउजोंग लेवल के सेवन स्टार का वॉरियर भी होता है। वहीं पे जो जियान था अभी के लिए इन लोगों का सामना नहीं कर सकता, मगर लिटिल फेई डॉक्टर होती है वो इन लोगों को मार देगी और फाइट करने लगेगी चिंगाई के साथ। और इन दोनों की जो फाइट होगी बहुत ही ज्यादा खतरनाक होगी, मगर जो लिटिल फेई डॉक्टर होगी इस फाइट को जीत रही होगी, क्योंकि उसका जो लेवल था वो भी थोड़ा सा ज्यादा था और साथ ही उसके पास था बुल पॉइजन, जिस वजह से वो अभी के लिए भारी पड़ रही होगी। मगर जियान का जो ग्रुप था वो अभी के लिए नंबरों में काफी ज्यादा पीछे था और साथ ही जियान की भी हालत काफी ज्यादा खराब थी क्योंकि वो काफी ज्यादा इंजर्ड हो चुका था। इसी वजह से जो टियानवा जुंजे होते हुए यहाँ से भागने का डिसाइड करते और वो अपना एक पंच बनाते उस बैरियर को तोड़ डालती है जो कि आइस वर्स वैली के एल्डर ने बनाया था ही क्लैन के ऊपर, जिससे यहाँ से कोई बाहर ना जा पाए। मगर जब टियानवा जुंजे का पंच उसमें जाके पड़ता तो जो बैरियर होता है उसके अंदर क्रैक्स आ जाते हैं और उसके अंदर एक बहुत ही बड़ा छेद हो जाता है। और जब भी आइस वर्स वैली का फर्स्ट एल्डर और किंग हाई देखेंगे तो तुरंत ही उन लोगों को पकड़ने के लिए जाने लगे, क्योंकि ये बात को समझ चुके थे यहाँ से भागने की कोशिश कर रहे हैं। इसी वजह से वो दोनों इन लोगों को पकड़ने के लिए जाने लगते हैं, क्योंकि उन्हें पता है एक बार यहाँ से निकल गए फिर इनके बारे में पता करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। मगर जो लिटिल फेई डॉक्टर होगी इन लोगों के सामने एक पॉइजन की सील बना देगी और वहां से जियान और टियान वो से भागने लगेंगे और उन्हीं के पीछे लिटिल फेई डॉक्टर होगी और उन्हें अभी के लिए ऐसा लग रहा होगा कि वो लोग यहाँ से बच के भाग जाएंगे। इसी वजह से जो टियान जुंजे होते वो अपनी पावर का यूज करेंगे और स्पेस की मदद से एक पोर्टल खोलने की कोशिश करने लगेंगे, मगर वो पोर्टल खोल पाते उससे पहले उनकी जो फॉर्मेशन होती है वो ब्लास्ट हो जाती है और उसका ब्लास्ट इतना ज्यादा होता है जिस वजह से जियान और लिटिल फेई डॉक्टर और खुद टियान जुंजे वहां से काफी पीछे खिसके हुए चले जाते और फिर आसमान में खुलता एक बहुत ही बड़ा पोर्टल, जिसे देखते हैं टियान जुंजे, लिटिल फेई डॉक्टर और जियान सभी के सभी काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं, क्योंकि उसके अंदर में से काफी ज्यादा पावरफुल ऑरा बाहर निकल रहा होता है, जिसकी वजह से आसपास का जो एटमॉस्फेयर होता है वो काफी ज्यादा ठंडा हो जाता है। तभी अचानक से उस पोर्टल में से एक बंदा अपीयर होता है और उसका ऑरा इतना ज्यादा पावरफुल होता है जिस वजह से आसपास में खड़े हुए लोग उनकी सोल भी कांप जाती है। और ये बंदा कोई और नहीं, ये होता है आइस वर्स वैली का लीडर बिंगी। और ये जियान और जियान का ग्रुप बिंगी को देखे क्यों फलफला जाता है, अगर आप लोगों को एकदम डिटेल के अंदर देखना तो वो आप लोग मेरी नोवेल की वीडियो के अंदर देख सकते हो जो कि आएगी कल। मगर अभी के लिए आते हैं प्रीव्यू के नेक्स्ट सीन के ऊपर, जहाँ पे जो बिंगी होता है वो देखने में काफी ज्यादा ब्रूटल लग रहा होता है, क्योंकि अभी के लिए लिटिल फेई डॉक्टर ने उसके ऊपर हमला किया था, मगर वो लिटिल फेई डॉक्टर के हमले को खा जाता है और बोलता है क्या ही टेस्ट था इसका। इसी वजह से अब तो मैं कैप्चर करने की जो मेरी इच्छा है वो काफी ज्यादा बढ़ चुकी है, क्योंकि क्योंकि जब मैं तुम्हारी बॉडी का नेचुरल बुल पॉइजन को इनहेल करूंगा तो जो मेरी स्ट्रेंथ है वो काफी ज्यादा बढ़ जाएगी और मेरा जो बुल पॉइजन बॉडी है वो भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगी। ये सुनते ही जियान का जो ग्रुप होगा वो बहुत ही ज्यादा शॉक हो जाएगा, मगर तभी बिंगी की बॉडी से उसका ऑरा बाहर निकलेगा और उससे बन जाएंगे बहुत ही बड़े बड़े दो आइस के पाइथन जो कि देखने में काफी ज्यादा खतरनाक होंगे। तभी जो बिंगी को उनकी अटैक की डायरेक्शन कर देगा जियान के ग्रुप की तरफ। इसी के साथ जो प्रीव्यू का सीन होता है वो काफी देर के बाद का हमें दिखाया जाता है, मगर फिर भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ जहाँ पे जो बिंगी होता है जब वो अपने आइस के पाइथनों से हमला करता है उन लोगों के ऊपर तो लिटिल पेज डॉक्टर और टियानो उसे रोकने में काफी बुरी तरीके से जख्मी हो जाती है, मगर वो फिर भी आइस के पाइथन नहीं रुकते और वो जियान की तरफ आगे बढ़ रहे होते और जियान भी अपने एंग्री बुद्धा लोटस को बनाना स्टार्ट कर देता है। मगर तभी जियान के पीछे से एक पोर्टल खुलता है और उसमें से निकलती एक लड़की और उसके साथ होते दो एल्डर भी, और वो बहुत ही आसानी से उस आइस के ड्रैगन को नष्ट कर देती है। तभी जो लड़की होती है बोलती अगर मेरे जियान को थोड़ी सी भी खरोच आई तो मैं तुम्हारी आइस वर्ड्स वैली का नामो निशान मिटा दूंगी, जिसके बाद तुम्हें ढूंढना भी मुश्किल हो जाएगी अपनी आइस वर्ड्स वैली को। और जब जियान उस लड़की को देखेगा तो जियान भी काफी ज्यादा खुश हो जाएगा, मगर तभी वो लड़की जियान से बोलेगी अब आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आप बस रेस्ट करिए, आगे के इन सभी मैटर को मैं संभाल लूंगी। और वो लड़की एकदम मस्त फाइट मारती उन लोगों के सामने आ जाती और बिंगी से बोलती कि मैं तुम्हें पांच सेकंड का टाइम देती हूँ, यहाँ से चले जाओ और मेरे जियान के पीछे कभी भी वापस मत आना, अगर गलती से भी आ गए तो फिर तुम अपनी जान से हाथ धो बैठोगे। और ये बोलती खान वो अपने हाथ में निकालती एक फ्लेम को, और जैसे ही वो फ्लेम उस लड़की के हाथ में अपीयर होती तो आसपास की जो स्पेस होती है उसकी तो धज्जियां उड़ जाती है। और अब अभी के लिए कमेंट के अंदर मुझे ये बताना आखिर ये कौन सी हेवनली फ्लेम है और ये लड़की कौन है। और अगर आप लोगों को प्रीव्यू का एक्सप्लेनेशन पसंद है तो डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक करना, क्योंकि लाइक की बहुत ज्यादा कमी हो रही है दोस्तों, जल्दी से लाइक कर दो। और मैं मिलता हूँ आपसे नोवेल की वीडियो के अंदर जिसमें आने वाला है आप लोगों को काफी ज्यादा मजा, क्योंकि उसके अंदर आपको ये लड़की भी जानने को मिलेगी और साथ ही प्यार मोहब्बत वाली बातें भी। और फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बहुत सारा प्यार।